हाय दोस्तों, नमस्ते। स्वागत है आपका Odisha Original Reena चैनल में। और Makar Sankranti Special दही चूड़ा और खिचड़ी, ये हमारा होता है। सुबह के टाइम में हम दही चूड़ा खाते हैं और शाम के टाइम में खिचड़ी। तो हम आज आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ मैं। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ और देखिए आज मैं कैसे अपना त्यौहार सेलिब्रेट की हूँ और वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो स्टार्ट करते हैं दही चूड़ा से। तो सुबह के टाइम में ये पंडित जी के लिए सबसे पहले मैं उनका एक थाली में सब कुछ अलग निकाल दी थी। जो हम खाते हैं वही हम सुबह के टाइम में जो दही चूड़ा वगैरह जो खाते हैं वही हम पंडित जी को दान करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें सब तो बाज़ार की थी, बस ये मुरमुरे वाला लाई जो बोलते हैं वो और तिल की थोड़ी सी लड्डू मैं बना दी थी। त्यौहार था तो कैसे ना बनाऊँ बच्चों के लिए, तो उनकी खुशी के लिए मुझे करना ही पड़ता है, तो थोड़ा थोड़ा बना दी थी। और ये सभी चीज़ें हैं। और दही तो मैं हर साल जमाती हूँ, पर इस बार दही भी नहीं जमा पाई, तबीयत सही नहीं था। और दही जमाने के लिए दो दिन पहले करना पड़ता है सर्दियों में, तो नहीं कर पाई। सब कुछ रेडीमेड था, बस दो चीज़ें घर पे बनाई थी। नहा कर आते हैं हम सबसे पहले काला तिल छूते हैं और आग में थोड़ा सा काला तिल को ऐसे डाला जाता है और डालकर उसका जो धुआँ है उससे हम सेक लेते हैं। ऐसा किया जाता है, हस्बैंड सिखाए, मुझे नहीं पता था। <laughs> वही ऐसा करते हैं और सिखाया तो अब हम भी वैसे ही करते हैं।
Happy Makar Sankranti Mere doston, आप सभी को Makar Sankranti की हार्दिक शुभकामनाएँ। आप लोग हमेशा स्वस्थ रहो, मुस्कुराते रहो, यही विशेष है मेरी। और मेरे लिए भी प्रे करना, मैं भी स्वस्थ रहूँ, मुस्कुराती रहूँ। तो आज का जो खास है वो तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। तो ये देखो, सुबह से सारे बच्चे मेरे, सॉरी हमेशा सारे बोलते हैं, मेरे बच्चे सब सुबह सुबह ही नहा चुके हैं अभी, और सब यहाँ आग सेके हैं। और ये वाली जो तिल है वो हम आग में डालकर, अ, अ, उसका ऐसे सेक लगाते हैं, ये नियम है। और जो हम खाते हैं वही हम पंडित जी को दान भी देते हैं।
तो ये मैं सबके लिए नाश्ता निकाल दी सुबह के टाइम में, बच्चे के, अपने बच्चों के लिए, हस्बैंड के लिए। तो ये हो गया सुबह का नाश्ता हमारा। और ये आ गया शाम का टाइम है, तो ये पांच टाइप की दालें हैं और चावल है जो मैं भिगो के रखी थी। और ये सब्जियां गोभी, मटर, टमाटर, आलू, ये सारी सब्ज़ी मैं कट करके रखी थी और आज मैं थोड़े अलग टाइप से खिचड़ी बनाती हूँ। हर दिन तो ऐसे कभी दो तीन टाइप से बनाती, कभी कुकर में भून के अलग से डाल लो या कुकर में सब एक ही साथ डालने के बाद अलग से फ्राई करती हूँ। पर आज के दिन मेरी थोड़ी सी स्पेशल तैयारी होती है खिचड़ी के लिए और साल में एक बार ही मैं ऐसा बनाती हूँ। तो कुकर में पहले दाल चावल को मैं एक सीटी लगने देती हूँ, उसके बाद सारी सब्जियों को फ्राई करके उसमें डालने के बाद फिर उसे भी दस मिनट के लिए जैसे उसमें भाप मतलब उसका गैस बनता बंद कर देती हूँ, ताकि सब्ज़ियाँ बहुत अच्छी तरह से गले ना, ऐसे डाल दो ना बहुत ज़्यादा एकदम पक जाता तो ऐसे ऐसे करती हूँ तो सही रहता है सारा कुछ। तो ये तरीका था। और खिचड़ी के साथ बोलते हैं खिचड़ी के पांच दोस्त ज़रूर होते हैं। आ, हमारे में उसका कुछ अलग वर्ड है, मैं ऐसे बता रही हूँ। तो खिचड़ी के पांच यार ऐसे शायद बोलते हैं। तो खिचड़ी के साथ पापड़, अचार, दही, चटनी, घी, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है। तो अचार तो हम नहीं खाते हैं मतलब सर्दियों में। अभी मैं तो मैं चोखा बनाई थी, आलू का भरता खिचड़ी के साथ ज़्यादातर हमेशा बहुत अच्छा लगता है, जिसे चोखा बोलते हैं। तो पहले मैं पापड़ तल के निकाल ली, फिर उसके बाद आलू आलू का चोखा तैयार कर रही थी। और आलू का चोखा तैयार होने के बाद फिर घी, सॉरी दही, तो दही को मैं थोड़ा सा पतला कर लेती हूँ यहाँ पे। खिचड़ी के साथ ना ऐसे पतला वाला दही अच्छा लगता, लस्सी बना ली उसका, उसमें जीरा पाउडर और काला नमक डाल के मैं उसको रेडी कर ली थी। तो लस्सी भी मेरा रेडी हो गया और इतने टाइम तक मेरी तीन चीज़ें रेडी हो चुकी थी, चोखा, पापड़, लस्सी। अब मुझे तैयार करना था हरी चटनी, इसके बिना तो मज़ा ही नहीं आता। तीखा तीखा चटनी बहुत अच्छा लगता है। हरी चटनी तो पता है, हरी धनिया है, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन और नमक और आधी नींबू डालकर मैं इसका चटनी तैयार कर लूँगी। और उसके बाद फिर मैं घी भी, देसी घी भी गरम कर ली थी। तो ये खिचड़ी का सारा मेरा तैयार है। तो बस तैयार है। अब कुकर खोल कर इसमें मैं थोड़ी हरी धनिया डाल चुकी हूँ, कुकर का ढक्कन निकाल कर। और अब मैं सबके लिए प्लेट लगाऊंगी। तो देखिए कितना टेस्टी और अच्छा है। सब सब्जियां भी है, गोभी वोभी सब है, सही है, बहुत अच्छी तरह से, बहुत ज़्यादा नहीं पका था, सब सही था। तो सबकी प्लेट रेडी है और मैं प्लेट में सबको सर्व सर्व कर चुकी हूँ। खिचड़ी, देसी घी, दही, पापड़, चोखा और चटनी। तो ये था मेरा आज का स्पेशल। और हर साल मकर संक्रांति में मैं ऐसे ही बनाती हूँ और हम पूरे फैमिली मिलकर खाते हैं। तो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना।